पंडी जी ने कहा था जब कोई गिरता है भगवान उसको जहलता है तो उसने का चलो मैं कुवे में गिर के देख लेता हूँ पर उसने सोचा अगर मैं कुवे में गिरूँगा और भगवान मुझे जहलने नहीं आया भगवान मुझे उठाने नहीं आया तो फिर मैं तो मर जा बंदा और कुए में गिर गए भगवान उसको जहलने के लिए नहीं आया बहुले ना तुसको लेने के लिए नहीं आया परमात्मा उसको लेने नहीं आया अब पांच दिन निकल गए वो उल्टा की लटका वहीं से एक व्यक्ति निकल कर जा रहा था उसने देखा कोई विचा गए कालने लगा उसने का जÁी नहीं मुझका मत निकालना मैं ने प्रवचन में सुना है फॉर्टेंजी कर रहे थे जब कोई गिरताए तो भगवान उसको जहलता है तो वäsident तो वह जो ब्यक्ति था उसना पूछा तेरे पंडी टीने ऐसा खिरने बताया उसने कहां इसा एई बताया तो उसने सोचा में भी गिर के देख लेता हूं भगवान मुझे भी जहलेगा अब उसके पास रसी नहीं थी बढ़के पेड़ की बटवरक्च की डालियां तोड़कर राया उसको एक दूसरे से बांधा और पेड़ की डालियों से उसने पाउं बांधा और कुए में घुद गया है का अब रस्ई तो मजबूत कि रसी हो जव्य तो मजबूत कि लें रस्फ ती बैसे मजबूत तो वहस पेले वाला जुरसी से बंदा सबात हुआ था वो तो उसमें नहीं गिरा पर जिसके पेड़ की मैं बंदी गरती हुई ती फर्मातमानी अब परमात्मान ने उसको गोदी में आकर जेला जो पेले का लटक रहा था उसने कहा भोले नार मैं पांच दिन पेले का लटक रहा हूं पेले मुझे जेलो संकर जी बोले तुझे तो दुनिया में कोई नहीं जेल सकता तुने गुरू के वचन पर विश्वास नहीं करा और इस व्यक्ती ने तेरे वचन पर विश्वास करकर पूद गया जो विश्वास किसी के वचन पर करता है उसको परमात्मा भी जेल लेता है वरना परमात्मा भी नहीं जेलता है भरोसा जिसका पक्का है धड़ता जिसकी पक्की है लिश्वास जिसका पक्का है उसे परमातमा भी अपनी गोदी में जहल लेता है। इसका विश्वास पक्का नहीं, उसे परमात्मा भी नहीं जहता, वरोसा दड़ी है, दड़ी वरोसा, हम परमात्मा पर इस बहने, गुजरा से आई हुए इस बहने लिख दिया कि, मैं नहीं जानती, मैंने बेल पत्र खाया है बाबा, मैंने बेल पत्र खाया है, मैंने शिव जी पे चड़ा हुआ जल पिया है, मैंने शंकर भगवान का गुणगान किया है, तो यह मेरा भरोसा कता है कि मुझे बापिस कैंसर नहीं आ सकता है, उसमें लिखा, और पत्र में लि मेरा नाम सुनिता विश्णोई पती का नाम सीता राम जी विश्णोई लुद्याना पंजाब से हैं कहीं बेटे हैं क्या ठीक है बाकी के सब लोग हाथ मत हिलाओ जिनका नाम लिया जा रहा है केवल वही हाथ हिला मेरे पती का नाम सीता राम जी विश्णोई हम लोग दिहाना पंजाब से आहें मेरा मोबाइल नंबर यह है मैं बर्णान करना चाती हूँ एक लोटे जल का शिवजी पे चड़ी हुई बेल पत्तर का मेरी मा की किटनी पूरी तरह से डेमेज हो गई थी दो महीने तक खाना नहीं खाया किटनी पूरी तरह से बेकार हो चले तब हमने शिवजी पे चड़ा हुआ जल देना उनको चालू करा सीहय हो रगए वहां से रुद्राख चलाया कंकर शंकर की पूजनकरी वहां से रुद्राख चले करा उसको तांव chair कि उस जटो आए प्रानी को कर आए अटिए का मेरे बाबा ने मेरी माता इसलिए मोग लोग लोडिहाना से नहां प्रणाम करने के लिए मेरे माता की किड्ड़नी बापिसम्काम करने के लिए शिव टय को थे बैंद शरी शिवाये नमस्तु भइंबर्थी शिव कि पर मात्मा हमारे पास कब तक नहीं आता जब तक वमारा भरुसा अदड़ी नहीं होता हि माता सती our budget माता पारवति marketing चरिथ Along की कथा अरहा दिहान से सुनेंगे इस मर्ण में लेंगे तो माता सती और माता पार्वती की कथा अगर ध्यान से स्मर्ण में लेंगे तो आपके स्मर्ण में आएगा कि जितना विश्वास माता पार्वती जी ने शिवजी पर करा उतना विश्वास माता सती नहीं कर पाई भरोसा अगर सती महिया विश्वास कर लेती न तो माता सती को जलतर भस्म नहीं होना पड़ता है अगर सती महिया विश्वास कर लेती तो सती माता के प्राण नहीं जाते है सती महिया ने शिव जी के बच्चन पर विश्वास नहीं करा और पारवती जी ने जितना जितना भोले आजी बोले हैं उतना उतना उनका भरोसाफ चिजिटना अब हो जिटना ने अप आये हो शी महापुराण की कथा में लाखे हो पूरे इस्टेडियम में कहीं जगाह नहीं है जितने अंदर बेठे हैं उससे जाता एक डिशादियम के बहार हैं लोग दुकानों के अंदर बेठे हैं ओटले पर बठे हैं गाडियों में बैठे हूं जितने इंस्टेडियम के लिए-टियम के अंदर